कि जितना भी हो सका हम से मैंने प्रयाब रंशनक्षन के लिए पौधा रोफण किया है कि आईए आप सबों को अपने बगीचे का पौधा दिखाते हैं किस किस पौधा को अंदर पांतिया है आम का पौधा है यह अलग अलग भिराइटी के आम सा पौधा है हम अम्रूद है आम है वहां सामने वो बढ़ हर है पौपुलर और केला मोहगनी कि सी सॉम कि आईए इधर देखाते हैं केला का अलग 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 जराइके हैं और यह जामन का पौधा है शाइड है है बोतल बड़ा से फूल है वही फूल का है और यह केला मोहगनी का प्लांट है इसे बहुत सारा प्लांट लोटन की यह है यह चीकू है चीकू फल गोले-गोले होता है यह निंबू है कागजी निंबू है छोटा वाला वहां दो निंबू है यह अम्रूद है यह फ्रोटा ही रहता है इसको लोग बोलते हैं चाहिनीज निंबू लेकिन फ्रोटा हुए और लोजाद दलता रहता है यह गूलर है इसको गूलर बोलते हैं नोहगनी देखिए इतना बड़ा बगान है आप लोग दिख सकते हैं पहले रोपन किया थे वो जो देखिए आम फ़रा हुआ है अभी तोड़े भी है अपने से गिर्टा भी है यहां इधर दिखाई इसको प्लांट फूस्प है यह करोंद है इसका मुरबा और चक्नी बनता है किसंदर यह मुहगनी है चांदनी कप लगाएं है बेल है सिस्वम है सगवान है इधर है आप लोग देख कर बताएए यह जो आम है देखिए कलमी आम है इसे बीजू आम है यह बड़ा वाला जो बिख रहा है इसे बीजबीच में लगाएं है इधर टेजपत्ता का पौधा है जो चाय पति में पढ़ता है वहीं तेजपत्ता हम लोग सब्सक्राइब बहुत बढ़ियां लोग है देखिए यही है यह बढ़ियां हुआ है इसमें अंग्रूद है आम है आम का ज्यादा ही भेराइटी है इसमें बगीचा में प्लांट है और यह कितना है यह अम्रूद फड़ा हुआ है बहुत जादे अब देख सकते हैं जादो मास में पढ़ियां निकलेगा अंग्रूद का विक भ्राइटी है निखिए यह है यहां यहां भी लिची है और यह अनार अनार है देख सकते हैं आप यह अनार है यह आम है देखिए अभी इसमें मंजर आ रहा है अभी यह जाकर करके है भादो मास में सावन के बाद इसमें फल लगेगा मंजर आ गया है उसी टाइम में यह बड़ा बड़ा फल हो जाका है हां और यह वो जो जामूं दिख्गा कि यह आनार है कि वो जामूं बड़ा वाला प्रें जामूं है जो कि इस समय पकता हो यह जो जो च्छोटा वला जामून है जो इस बारिस के मौसम में जामुन फल इसमें लगेगा है ऐसे यह रोरी का प्लांट दिखाते हैं रोरी भी लगाए है इसमें बहुत बड़ा बगान है आप देख सकते हैं इरहर है कितने बढ़ियां यह जो होता है ना बड़ा वला लेकिन उसमें एक मीडियम वराइटी आत है वो निम्बू कहा है अपने से इतना हो सका है